हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप अपने views को टेम्पलेट से कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, अपने views को टेम्पलेट से कनेक्ट करने वाले हैं और जितना भी कोड अभी तक हमने लिखा है उसको डिलीट करेंगे और उसे अपने templates पे यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं आ जाता हूँ माई साइट्स में और इन दोनों को मैं क्लोज़ कर लेता हूँ। और मैं यहाँ पर देखिए कहाँ पर फोल्डर बना रहा हूँ, Django project के अंदर माई साइट है, इसके अंदर मैं यहाँ पर फोल्डर को क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको माई साइट को सिलेक्ट करना है, इसमें क्लिक करके मैं यहाँ पर न्यू फोल्डर को क्लिक करूँगा, न्यू फोल्डर क्रिएट करूँगा माई साइट के अंदर, जिसे मैं नेम देता हूँ templates. ठीक है, अब इस टेम्पलेट फोल्डर के अंदर मैं एक और फोल्डर क्रिएट करना चाहता हूँ जो कि होगा फर्स्ट ऐप नेम से। ठीक है, अब इस फर्स्ट ऐप के अंदर मैं एक फ़ाइल क्रिएट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं नेम देता हूँ इसको एग्जाम्पल डॉट एच टी एम एल। ठीक है, ये वाली फाइल क्रिएट की मैंने। यहाँ पर आपको देख रहे होंगे माई साइट के अंदर टेम्पलेट, टेम्पलेट के अंदर मस्ट फर्स्ट ऐप और उसके बाद यहाँ पर एग्जाम्पल डॉट एच टी एम एल और यहाँ पर लिखता हूँ मैं डॉक और यहाँ पर टैब को क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हमारा ये एच टी एम एल का कोड हमारा लिख के आ जाएगा, जिसमें टाइटल वगैरह बॉडी वगैरह डाल सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब देखिए मैं आऊँगा सबसे पहले माई साइट माई ऐप के अंदर और यहाँ पर views में, और ये जो views हैं इनको मैं यहाँ से डिलीट करूँगा। ठीक है, और यहाँ पर आर्टिकल्स को भी पूरा डिलीट कर देंगे, इनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यू आर एल्स, यहाँ पर यू आर एल पैटर्न्स को भी यहाँ पर से डिलीट कर दूंगा मैं, नए पैथ देंगे अब हम, यहाँ से इसको भी डिलीट कर लेते हैं। और देखिए सबसे पहले यू आर एल पैटर्न में चले जाऊँगा तो यहाँ पर दूंगा सबसे पहले मैं पाथ, सिंगल कोटेशंस, इसको खाली रखते हैं क्योंकि माई ऐप में मैं एक व्यू क्रिएट करना चाहता हूँ और एक जो व्यू है वो एक सिंपल व्यू है, सिंपल अंडरस्कोर व्यू। ठीक है, इस नेम का मेथड है और यहाँ पर views आएगा। Views में सिंपल views में जाना चाहता हूँ मैं, views में सिंपल व्यू हमारा नाम का एक मेथड होगा, तो यहाँ पर इसको क्रिएट करेंगे अपने व्यू में। क्योंकि यहाँ पर अब views में हम एच टी एम एल का कोड नहीं लिखेंगे, एच टी एम एल का कोड जो हमने भी डायरेक्टरी बनाई है template first app example dot H T M L, वहाँ पर एच टी एम एल का कोड लिखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर अपना मेथड बना लेता हूँ सिंपल व्यू नेम से। ठीक है, जो कि एक रिक्वेस्ट लेगा और सेकंड ये सिंपल रिटर्न क्या करेगा, और यहाँ पर हम लोग यूज़ कर रहे हैं रेंडर का। ठीक है, अब देखिए रेंडर दो पैरामीटर लेता है। सबसे पहले तो वो लेगा एक रिक्वेस्ट, सेकंड वो लेगा एक पाथ कि कहाँ पर हमारी एच टी एम एल की फाइल है, उसका पाथ हमें यहाँ पर इसको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले जो पाथ हमारा वो कहाँ है, फर्स्ट अंडरस्कोर ऐप में जो एग्जाम्पल है वाली एच टी एम एल फाइल। लेकिन अगर आप यहाँ देख रहे होंगे तो यहाँ पर मैंने पूरा पाथ नहीं दिया है, मैंने टेम्पलेट स्लैश करके नहीं लिखा हुआ है, मैंने सिर्फ कहा है first app slash example dot H T M L. ठीक हो गया। यहाँ पर हमने टर्मिनल को चलाएंगे सबसे पहले, ठीक है। तो यहाँ पर my site C D my underscore site और यहाँ पर Python manage dot P Y run server. अब देखिए, अब हम ये Django को बताएंगे कि कहाँ पर हमारी टेम्पलेट एग्जिस्ट करती है। तो उसके लिए हम लोग माई साइट पे के अंदर यहाँ पर सेटिंग्स में आ जाएंगे, ठीक है, सेटिंग डॉट पी वाई में, और यहाँ पर इसे बताएंगे कि कहाँ पर हमारी साइट एग्जिस्ट करती है। तो सबसे पहले ये Django की ऐप्स है, यहाँ पर कुछ एडमिन की और ऑथेंटिकेशन की ऐप इंस्टॉल है, यहाँ पर हम अपनी ऐप भी इंस्टॉल करेंगे, ठीक है, वो हम आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। फिर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा templates, यहाँ पर देखिए templates ऐड हैं, यहाँ पर डायरेक्टरीज हैं, यहाँ पर हम अपनी डायरेक्टरी देंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए अगर थोड़ा सा ऊपर आप आते हैं, यहाँ पर देखिए थोड़ा ऊपर आप आते हैं तो आपको ये बेस डायरेक्टरी दिख रही होगी। देखिए बेस डायरेक्टरी में कहाँ पर, जहाँ पर ये लुक करेगा सबसे पहले यहाँ पर देखेगा ये है आपकी बेस डायरेक्टरी। तो यहाँ पर हमें इसको ज्वाइन करना है, अपने पाथ को ज्वाइन करना है। तो सबसे पहले ज्वाइन करने के लिए हम लोग इंपोर्ट कर लेंगे ओ एस को, जो कि हमें मदद करेगा ज्वाइन करने में, ठीक है। फिर हम ये बताएंगे कि जो हमारे पाथ है, जो templates है, वो कहाँ पर एग्जिस्ट करती है। तो यहाँ पर हम लोग आ जाएंगे templates के अंदर और यहाँ पर आ जाएंगे डायरेक्टरी के अंदर, और डायरेक्टरी में हम लोग जो हमारी बेस डायरेक्टरी है उसको ज्वाइन करेंगे अपनी templates के साथ, जो हमने अभी फोल्डर क्रिएट किए हैं वहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले लिखूँगा ओ एस डॉट पाथ, ठीक है, डॉट ज्वाइन, और फिर मैं यहाँ पर बताऊँगा कि किस किस को ज्वाइन करना है। सबसे पहले ज्वाइन करना है बेस डायरेक्टरी को, ठीक है, कॉमा लगाऊंगा और ये इसके अंदर कॉमा, फिर सिंगल कोटेशंस और यहाँ पर templates स्लैश, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने Django को ये बता दिया कि सबसे पहले बाय डिफ़ॉल्ट कहाँ देखना है, ठीक है। तो ये देखिएगा डायरेक्टरी में, templates में, और फिर हम यहाँ पर जब माई ऐप में जाएंगे यूआरएल में, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले व्यू, सिंपल व्यू में ये गया है, ये व्यू इसको मिला और यहाँ पर इसे इसको रेंडर कर दिया कहाँ पर, फर्स्ट ऐप। तो Django क्या समझ रहा है, Django समझ रहा है template slash first app slash example dot H T M L, ठीक है। अपने टर्मिनल को फिर से चला लूँगा मैं, तो कंट्रोल सी ब्रेक करने के लिए, और यहाँ पर Python manage dot run server.
एट थाउज़ेंड पोर्ट खुला हमारा और फिर स्लैश मैं यहाँ लिखता हूँ यहाँ पर माई ऐप। तो यहाँ डॉक्यूमेंट में कुछ भी प्रिंट होके नहीं आ रहा है क्योंकि हमने कुछ प्रिंट ही नहीं करवाया है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो अपनी templates में जाएंगे, अपने एग्जाम्पल डॉट एच टी एम एल में जाएंगे और यहाँ पर बॉडी के अंदर एक हेडर बना लेंगे एच वन नेम से, एच वन, ठीक है। यहाँ लिखते हैं हेलो CS Geeks, ठीक है। सेव करता हूँ इसे और इसे रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर हेलो CS Geeks इस तरह से लिखा हुआ आ रहा है। तो आज हमने सीखा कि कैसे आप अपने प्रोजेक्ट में अपने व्यू को टेम्पलेट से ऐड कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम तीनों जगह फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर वीडियो बना रखी है, जिसे देख के आप अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। Thank you watching, good bye, take care.